हेलो एवरीवन, आज मैं बहुत ही टेस्टी हरी चटनी की पूरी शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए टू कप्स गेहूँ का आटा लिया है मैंने। इसमें डाला है एक से डेढ़ चम्मच बारीक वाली सूजी और दो चम्मच डालेंगे चने का आटा। अगर आपके पास सूजी बारीक वाली नहीं हो तो मोटी वाली सूजी को मिक्सर में एक बार चला ले, फिर इसमें ऐड करें। अब डालेंगे एक चम्मच जीरा और स्वाद अनुसार नमक। और ये है अदरक लहसुन का पेस्ट, जिंजर गार्लिक पेस्ट और तीन से चार हरी मिर्च का पेस्ट और ये हाफ कप हरा धनिया। और ये तीन से चार चम्मच लेंगे ग्रीन चटनी। ग्रीन चटनी का वीडियो मैंने मेरे चैनल पे डाला है, आप उसको भी आप चेक कर सकते हो। और बहुत ही सिंपल है पूरी बनाने का। और इसको अच्छे से आटा लगा लेंगे। थोड़ा सा पानी, इतना ही पानी डालकर हम इसको अच्छे से आटा सख्त लगा लेंगे। ध्यान रहे कि इस आटे का टेक्सचर बहुत सॉफ्ट हो और पूरी के आटे के जैसा हो। बनके रेडी है आटा हमारा। अब इसके पूरियाँ बनाएंगे। प्लास्टिक शीट पे ग्रीस करेंगे ऑयल, थोड़ा सा तेल लगाकर लोई रखकर फिर इसको हल्का सा प्रेस करते हुए बेलेंगे। ऑयल लगा लेने, लगाने से इसको चिपकेगा नहीं। देखिए पूरी तैयार है। अब इसको गरम तेल में छोड़ेंगे। अब इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको तलेंगे। दोनों तरफ से हमको इसको फ्राई करना है। और ये पूरियाँ बहुत अच्छे से टेस्टी लगेंगे खाने के लिए। लीजिए ये पूरी बन के तैयार हो गई। तो आप भी बनाइए ऐसी ही पूरी, एक बार बना के ट्राई तो कीजिए, बहुत अच्छी लगेगी ग्रीन चटनी पूरी। झट से बनने वाला ग्रीन चटनी पूरी तैयार है। इवनिंग स्नैक के रूप में खाया जा सकता है। तो जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.